हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों, आज शुरू करते हैं RAJ COMICS में THRILL HORROR SUSPENSE सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक कुर्सी। कुर्सी केवल बैठने की वस्तु नहीं, कुर्सी किसी इंसान के पद व उसकी गरिमा की परिचायक है। वो एक क्लर्क की पहचान हो सकती है, वो किसी डॉक्टर की शान हो सकती है, वो एक लेखक की जान हो सकती है, वो एक अध्यापक की आन हो सकती है, वो एक अफसर के लिए उसका कर्तव्य हो सकती है, किसी जज के लिए न्याय हो सकती है, किसी व्यवसायी के लिए सफलता, तरक्की व प्रतिष्ठा की प्रतीक हो सकती है, किसी नेता या मंत्री के लिए शपथ हो सकती है, कट्टर दुश्मन देशों के बीच शांति वार्ता के लिए सॉल्यूशन हो सकती है। यदि स्वार्थ की मुट्ठी में दबोच ली जाए तो वो एक पावर, नशा और जुनून भी साबित हो सकती है। प्रशांत सर, कुछ समझ में नहीं आया? क्या समझ में नहीं आया फ्लाइट ऑफिसर मिस्टर रमाकांत? यही सर कि शहर से दूर यहाँ आदिवासी बहुल क्षेत्र में आपका इसलिए जाना कि एक आदमखोर शेर पिछले तीन दिनों में पांच बच्चों को और दो लोगों को मार चुका है। इसमें समझ में आने वाली बात क्या है? आदिवासी बहुल ही सही, मगर ये इलाका मेरे कार्य क्षेत्र में आता है। मुझे यहाँ की जनता ने वोट दी है। ये लोग मेरी जिम्मेदारी है रमाकांत। मैं सिर्फ इसलिए वहाँ नहीं जा रहा कि इन लोगों ने वोट देकर मुझे जिताया है, बल्कि इसलिए जा रहा हूँ कि इन लोगों ने मुझ पर अपना विश्वास जताया है। ये मेरी ड्यूटी है रमाकांत कि मैं उनके दुखों में, दुख में उनको अपने उनके साथ होने का आश्वासन दूं। यह आश्वासन उनमें जिंदगी के डर को ख़त्म करके उनमें जीने की मजबूती पैदा करेगा। बस कुछ ही देर में हम वहां पहुंच जाएंगे सर। क्लैप। उफ, ये झटका कैसा था? ये झटका हेलीकॉप्टर के पंखे के कारण लगा था। मुझे लगता है उसकी गति कुछ कम हुई है। क्लैप क्लैप क्लैप। इसकी पंखुड़ियाँ झटके ले रही है, शायद वो जाम हो रही हैं। वो जाम हो गई हैं। Clap. We are we are in trouble sir. परेशानी खत्म हो गई थी या फिर शुरू हो गई थी। ओह नो, स्क्रीच। यहाँ आसपास कोई नहीं है। मुझे देखना होगा कोई जिंदा तो नहीं बचा होगा। हेलीकॉप्टर में ब्लैक कमांडो की मौजूदगी यह जाहिर करती है कि इस दुर्घटना में मरने वाला कोई वीआईपी हस्ती है, शायद कोई सांसद या कोई मंत्री या फिर अपोजिशन दल का कोई लीडर, और वो यही होना चाहिए। क्या मैं इसे पहचानता हूँ? बहुत अच्छी तरह से, क्योंकि मैं अपनी ही सूरत से अनभिज्ञ नहीं हो सकता। हमारी सूरतें हूबहू मिलती हैं। यह हूबहू मेरे पहले की शक्ल है, मेरे चेहरे पर उभरे फफोलों से पहले की शक्ल। ये कैसा संजोग है? एक हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हुआ, उसमें जो लोग मारे गए उनमें से एक शक्ल वैसी जैसी मेरी, मेरे जैसी क्यों? मैं यहाँ क्यों? मैं यहाँ क्यों? दुर्घटना क्यों?
वो रहा वहाँ। मैंने कहा था ना कि मैंने हेलीकॉप्टर गिरते देखा है। ये तो प्रशांत बाबू हैं। हमारे नेता, हमारा मसीहा, हमें नरभक्षी शेर से छुटकारा दिलाने आ रहा था। हमारा भगवान नहीं रहा। शोक शोक। वो लोग मेरी सूरत देखकर चौंक सकते थे, मगर जो काम प्रशांत करने आया था, उसे मैं पूरा करके जाऊँगा। नरबख्शी शेर, यह बचेगा नहीं। जिंग जिंग, किस्सा खत्म। गोली की आवाज़ इधर से आई थी। हाँ मैंने भी सुनी थी। दो गोलियाँ चली हैं। नरबख्शी शेर मारा गया। किसने मारा? कोई दिखाई नहीं पड़ रहा। देखेगा कैसे? मैं वहाँ रुकता तो बेकारी लोगों की हैरानी को बढ़ाता। लेकिन मुझे जानना होगा कि पुलिस हेलीकॉप्टर दुर्घटना स्थल तक अभी पहुँची है या नहीं। अभी नहीं पहुँची थी। पुलिस को खबर करने आदमी भेज दिया है। यहाँ से फ़ोन भी दस किलोमीटर दूर है। कोई आता जाता भी नहीं दिख रहा। पा कोई कार आ रही है। ये तो वही कार है। पी पी। ये वही कार थी। वो यहाँ पर नहीं रुकी। मगर ये तो पहले भी घटनास्थल पर खड़ी थी। मैंने देखा था। हाँ देखा तो मैंने भी था, पर दुर्घटना के कारण उस पर ध्यान नहीं दिया था। खबर आग की तरह फैली। हादसा देश की सबसे बड़ी सत्तारूढ़ पार्टी, आज़ाद भारत के अध्यक्ष विजय रूपाले के बड़े बेटे की मृत्यु का था। क्या? माँ, आपने सुना माँ? प्रशांत भाई नहीं रहे। हमें हिम्मत से काम लेना चाहिए। हमें हिम्मत से काम लेना होगा ध्वज बेटे। हम माँ होकर ऐसी दुखद स्थिति में भी नहीं रो सकते हैं। हम पर सारे देश की ज़िम्मेदारी है। हम खुद को कमज़ोर साबित नहीं कर सकते। प्रशांत की शव यात्रा में लाखों लोगों की मौजूदगी उसकी लोकप्रियता को सिद्ध कर रही थी। वो इंसान नहीं, फरिश्ता था। वो नेता नहीं, देवता था। अच्छे लोग कभी कभी इंसान के षड्यंत्रों, उसकी ईर्ष्या का शिकार होकर भी भगवान के पास पहुँच जाते हैं। विजय रूपाले जिंदाबाद, हम तुम्हारे साथ हैं। तो ये विजय रूपाले का बड़ा बेटा था, बड़ी राजनेता का बड़ा बेटा, जिसकी सूरत मुझसे मिलती है। खून से खून जुदा हो गया, जिगर से जिगर जुदा हो गया, रिश्ते से रिश्ता टूट गया। मौत बहुत कुछ छीन लेती है कभी कभी आँसू भी। बड़ी राजनेता की बड़ी ज़िम्मेदारी, आँसू कमज़ोरी, देश का ख्याल, माँ आँसू नहीं बहा सकती। लेकिन एक माँ को पता होना चाहिए कि आँसू आँखें नहीं बहाती, आँसू तो दिल बहाता है। जब वो टुकड़े टुकड़े होता है तो ज़रूर रोता है, क्योंकि दिल के साथ किसी की भावनाएँ जुड़ी होती हैं। भावनाएँ दिल पर चोट करती हैं तो दर्द होता है, भीषण दर्द, पत्थर दिल भी रो पड़ते हैं। मगर एक मजबूर माँ नहीं रो सकती, एक कमज़ोर माँ, देश का ख्याल, मगर कब तक? जनता में बेहद लोकप्रिय एक युवा नेता की मौत, एक हादसा, नेचुरल डेथ, कुदरत का कहर, हादसों पर किसी का वश नहीं, इंसान का भी नहीं।
स्मृति स्थल पर इंसान का वश है। इंसान के जाने के बाद उसकी स्मृतियाँ शेष बसती हैं। जहाँ आखिरी सांस ली, वहाँ स्मृति स्थल। आखिरी सांस ली भी या बची सांसों के साथ भटकता रहा। भला ये कौन जाने? वही कार? हाँ वही है। हेलीकॉप्टर भी यही है। स्क्रीच! हादसे की जाँच खत्म। उड़न मशीन की पंखुड़ियों में आई खराबी से हुआ हादसा। खराबी कैसे हुई, कौन जाने? मुर्दा मशीन की रखवाली के लिए दो कमांडो? एक युवा कर्मठ और लोकप्रिय ज़िंदा इंसान की सुरक्षा के लिए सिर्फ़ एक था। क्या चाहिए? जाँच। हो चुकी है। तुम कौन? Crime branch, senior officer. Amar. बड़ी नेता के बड़े नेता बे, बड़े नेता बेटे की मौत की जाँच के लिए सिर्फ़ एक दिन काफ़ी नहीं। क्राइम ब्रांच से कोई सीनियर ऑफिसर है? अमर। इस मुर्दा मशीन ने चार इंसानों की हड्डियों को चकनाचूर किया है। इनमें से एक ज़िंदगी ऐसी थी जिसकी मौत ने कई हज़ारों लाखों की रीढ़ को झकझोर दिया। इंसान ने बनाई मशीन। मशीन बन गई इंसान की तकदीर। तकदीर बन गई दुश्मन। दुश्मन कौन? इंसान या वाकई मशीन? एक ऐसी मशीन जिसकी पंखुड़ियों के शाफ्ट में बालों का गुच्छा फंसा मिला। बालों का गुच्छा। देश की सबसे बड़ी नेता। देश की सबसे बड़ी नेता का बड़ा बेटा। लाखों का चहेता नेता बेटा। सुरक्षा में इतनी ढील। एक कमांडो तो दिया, मगर हत्यारे बाल छोड़ दिए। ये देखो बालों का गुच्छा। कहाँ से मिला? मौत के पास से। क्या मतलब? प्रशांत बाबू को इन्हीं बालों ने मारा है। यह हथियार है, हत्यारे के हथियार। शायद कोई षड्यंत्र, कोई साजिश। जाँच कमीशन में ये बाल क्यों नहीं मिले? जिंग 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 जिंग, बचो, उफ। वैसे कमांडोज हो, अपनी रक्षा भी नहीं कर सकते। दूसरे की कैसे करोगे? संभालो। कमांडो हो, चीते जैसे बनो। चुस्त, फुर्तीले, ऐसा होना अपने बचाव के लिए भी ज़रूरी है। मुर्दा मशीन की इन्वेस्टिगेशन में ने उन लोगों को बौखला दिया है। उनकी बौखलाहट साबित करती है कि दाल में कुछ काला है। खाक! वो लोग कौन है? पता लगाना होगा। मुझे उम्मीद है कि वो लोग मुझे ज़िंदा छोड़कर जाने के मूड में नहीं होंगे। मैं भी उनको अपने हाथों से बचकर न जाने देने के मूड में हूँ। दोनों में से किसके इरादे कामयाब होंगे? मेरी कार तो पलट गई, शायद उनके। मगर ये अभी भी इतनी गति में है कि बिना पहियों के भी छत की ओर से घिसटती हुई हमलावरों की कार का पीछा उतनी ही स्पीड से कर रही है, बल्कि उनकी कार से भी ज़्यादा तेज़ी से। और ये बात हमलावरों को बौखलाने के लिए काफ़ी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं थ्रिल और सस्पेंस सीरीज़ की कॉमिक विशेषांक कुर्सी के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।